हेलो दोस्तों, वेलकम मोटिवेशन किंग एवं स्टडी Adda में आपका स्वागत है। जैसा कि आज के लेक्चर में हम देखेंगे scanning scanning क्या होती है, scanning से कितने टाइप्स होते हैं, odd odd even horizontal vertical scanning क्या होती हैं। Let start scanning यह वह प्रक्रिया है, यानी scanning जो है यह वह प्रक्रिया है जिसमें टेलीविज़न कैमरा के अंदर इमेज प्लेट पर उत्पन्न चार्ज इमेज को एक इलेक्ट्रॉन बीम के द्वारा सीक्वेंस ढंग से दाएँ बाएँ तथा बाएँ से दाएँ एवं ऊपर से नीचे व नीचे से ऊपर वर्टिकल एवं horizontal प्लेटों को मूव करा के ऑप्टिकल इंफॉर्मेशन को इलेक्ट्रिकल इंफॉर्मेशन में बदला जाता है। अर्थात scanning वह प्रक्रिया है जिसमें किसी पार्टिकुलर इमेज को या इमेज को ऊपर से नीचे दाएँ से बाएँ स्कैन किया जाता है, यानी scanning की जाती है। ठीक है, <clears throat> let start types of scanning. Scanning दो प्रकार की होती है, sequential scanning and interlaced scanning. तो सीक्वेंशियल scanning में सीक्वेंस बाय होती है, इंटरलेसेड scanning में भी होती है। तो लेट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं सीक्वेंशियल scanning क्या होती है। तो सीक्वेंशियल scanning जो आपकी है, सीक्वेंशियल scanning में लाइन बाय लाइन scanning होती है, अर्थात पहली horizontal लाइन, फिर दूसरी horizontal लाइन, फिर तीसरी horizontal लाइन, ईटीसी क्रमवार scanning होती है तथा अंतिम एलिमेंट को स्कैन करने के पश्चात बीम रिट्रेस होकर पुनः प्रथम एलिमेंट तक पहुंच जाता है तथा वो पुनः वही प्रक्रिया दोहराई जाती है। ये आपका फिगर है। फिगर आप <clears throat> scanning देखिए, ये आपकी जो लाइनिंग है ये ट्रेस लाइनिंग है और ये रिट्रेस लाइनिंग है। ये लाइनिंग 625 है, ठीक है, 625 scanning लाइनिंग होती है, इसे आप याद कर लीजिए। जो ट्रेस लाइनों की संख्या है वो बावन माइक्रोसेकंड होती है, जबकि रिट्रेस लाइनों की संख्या 12 माइक्रोसेकंड होती है। scanning में यह प्रक्रिया की जाती है। तो ये आपका था सीक्वेंशियल scanning, यानी स्कैन बाय स्कैन, पहले एक पहले एक की scanning, फिर दूसरी की, फिर तीसरी की, फिर चौथी की, इसी तरह करते करते 625 scanning होगी। 625 scanning होने के बाद ये रिट्रेस होकर पुनः एक से स्टार्ट होगा। यह प्रक्रिया बार बार चलती रहेगी। यह प्रक्रिया scanning में आती है, सीक्वेंशियल scanning में आती है और ये सीक्वेंस बाय सीक्वेंस होता है। आपको पता होगा इंडिया के लिए जो लाइन फ्रिक्वेंसी है वो 50 हर्ट्ज तक होती है। तो देखिए इंडिया के लिए जो लाइन फ्रिक्वेंसी है वो 50 हर्ट्ज तक होती है, ठीक है। इसमें ट्रेस इक्वल टू जो ट्रेस लाइन है, आपको ट्रेस लाइन ज्ञात करने के लिए रिट्रेस, आपको लिए ट्रेस लाइन और रिट्रेस लाइन की संख्या प्राप्त करने total trace line equal to चौंसठ माइक्रोसेकेंड, ये आपका बावन माइक्रोसेकेंड है, बारह बावन और बारह इक्वल टू चौंसठ माइक्रोसेकेंड आपका टोटल ट्रेस लाइन हो गए, ठीक है। इसके बाद है इंटरलेसेड scanning. इंटरलेसेड scanning में पिक्चर को दो या दो से अधिक सेट्स में बांट दिया जाता है और एक एक करके इसकी फील्ड को स्कैन किया जाता है, ठीक है। इंटरलेसेड scanning को टीवी सिस्टम में ज़्यादातर यूज किया जाता है। इंटरलेसेड scanning को या में horizontal लाइंस क्रमवार स्कैन नहीं की जाती है। टीवी सिस्टम में दो संबंध एक इंटरलेसेड scanning यूज की जाती है। Horizontal लाइंस इलेक्ट्रॉन बीम के द्वारा अल्टरनेटली स्कैन की जाती है। पहली horizontal फिर तीसरी horizontal, इसी तरह scanning होती है। अर्थात इंटरलेसेड scanning को हम सबसे पहले दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। दो पार्ट्स में डिवाइड करने के बाद उसे हम scanning प्रक्रिया करते हैं। यह दो प्रकार की होती है, odd line interlaced scanning, even line interlaced scanning. सबसे पहले देखते हैं ऑड लाइन इंटरलेसेड scanning क्या होती है। जैसा कि होती हैं ऑड लाइन फ्रिक्वेंसी में जो सभी horizontal लाइन होती हैं वही स्कैन होती हैं, जिसे कि पहली फील्ड कहा जाता है, ठीक है। इसमें ट्रेस, ये लाइनिंग ट्रेस है और ये लाइनिंग रिट्रेस है। तो आठ लाइन में देखिए एक, तीन, पाँच और सात, इसी तरह इसमें scanning होगी। ये 625 लाइन जाने के पश्चात फिर ना रिट्रेस होकर scanning प्रक्रिया होगी। ये आपकी ऑड लाइन इंटरलेसेड scanning हो गई। अब इसके बाद देखते हैं even लाइन इंटरलेसेड scanning क्या होती है। <clears throat> Even line interlaced scanning में इसमें सभी even numbers horizontal lines scan होती हैं, जिसमें दूसरी फील्ड कहा जाता है। टीवी की सिस्टम में इंटरलेसेड scanning का यूज इसलिए किया जाता है क्योंकि इसमें फ्लिकरिंग का दोष समाप्त हो जाता है। फ्लिकरिंग आप तो जानते हैं क्या होता है, इसमें फ्लिकरिंग का दोष समाप्त हो जाता है, जो कि इंटरलेसेड scanning का दूसरा पार्ट है। इसमें देख लीजिए दो चार दो चार छः छः सौ चौबीस लाइन। अब तो आप जानते हैं even लाइन की संख्या छः सौ चौबीस, छः सौ पच्चीस तो आठ लाइन हो गई। यह ऑड लाइन में even लाइन में होते हुए दो चार छः होते हुए छः सौ चौबीस लाइन स्कैन करेगी। फिर इसके बाद रिट्रेस होकर पुनः दो से स्टार्ट होगी। यह प्रक्रिया बार बार चलती रहेगी। Even लाइन इंटरलेसेड scanning होती है। तो हमने आज के लेक्चर में आपको बताया scanning क्या होती है, scanning के टाइप्स क्या हैं, ठीक है। <clears throat> तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।